आप देख रहे हैं तेजगर 24 और जारी है खबरों का सिलसला सांपों की प्रजाती में अजगर की प्रजाती ऐसी होती है जो बेहर ही खुखार और भयाबा होती है अजगर को देखने के बाद अच्छी अच्छों में उसका डर दिल में समा जाता है खुछ ऐसे ही खौफ जदा है वह किसान जिनके खेतों में अजगर सांपों ने डेरा डाल लिया है दरसल मामला है जवलपूर के गराच्छेतर का जहां नहर के आसपास खेतों में एक या दो नहीं बलकी दरजन भर से अधिक विसाल काय जिगर सांपों ने अपना डेरा जमा लिया है इन मिसाल काय सांपों ने रोजाना किसानों का आमना सांपना होता है जो डर के मारे या खेतों में जाने से कतराने लगे हैं किसानों में खौफ उस वक्त समा गया जब एक किसान पर अजगर ने हमला कर दिया गनीमत पी किवाय जान बचाने में काम्याब रहा इस घटना के बाद इलाके कि किसानों में देहसत का माहूल ब्याप्त है और किसानों ने वन विभाग से मदद की अब गुहार लगाई किसानों में फैली देहसत को देखते हुए वन अमला सक्री हो गया और अजगर सापों की तलास कर उन्हें पगड़ने का प्रयास कर रहा है अब तक दो सापों को पगड़कर उन्हें सुरचित इस थान पर छोड़ा जा चुका है यह शरी विजय कुमार यादाव जी इनका यह खेत है बगल में और यह करीब कुछ दिन से यहां पर यह आके रोज बैड़ जा रहा है करीब दस से ग्यारा अजगर की सूचना है यहां पर इरिगेशन वाले साप भी आए हुए हैं पर पैट्रोलिंग करते तो उनने भी सू कोई को मतलब संकट में ना पड़े नाजबन विभाग के रैस्क्यू स्कॉट दारा इनको सुरक्षित पकड़के नए बातावर्णे में इनको छोड़ने का काम किया जाए लेकिन जो जहां पर किसानों के पाई बगेरा लगते हैं वहां प्रात्रिक्ता पर रखा जाएगा लोगों को सचेत कर दिया है कि एकतम से एकतम नजदीक ना है उसको छेड़ चाड़ ना करें उसको पकड़ें करता हूं दो तीन दिन से क्या है गाहों वाले भी बता है किसानों के दौरा मैंने भी एक दौरती है यहां पर कितनी चीज़े अभी कि एक दो पकड़े है और वह दूरा है यहां उन्य बता है रही है मतलब यह बाइपास से लेके अपने चौकिता तक कि उडिये जो वहां तक तक दसके आसपास है विदौरे इसमें